Good day to all of you. कल की कक्षा में आप सभी ने एडिट मेनू के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा था। इस क्लास में आप सिर्फ पिछली क्लास का रिवीजन करेंगे, लेकिन उससे पहले पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि पिछली क्लास में आपने जो सीखा था वह आपको याद है या नहीं? आपने पिछली क्लास में undo, redo, cut, paste, select all और फाइंड एंड रिप्लेस के बारे में सीखा था। क्या आप बता सकते हैं अंडू क्यों करते हैं और इसकी शॉर्टकट कमांड क्या होती है? अंडू से आप उस वर्ड अथवा उस काम को हटा सकते हैं जिसे आपने गलती से किया था। अंडू की shortcut command control plus Z होती है। क्या आप बता सकते हैं कि रीडू से क्या होता है और इसकी शॉर्टकट कमांड क्या होती है? रीडू से आप उस वर्ड को वापस ला सकते हैं जिसे आपने अंडू करके हटाया था, क्योंकि रीडू अंडू के विपरीत काम करता है। इसकी shortcut command control plus Y होती है। क्या आप बता सकते हैं किसी लाइन को एक से अधिक और उसी के जैसा लाने के लिए क्या करना होता है? एक से अधिक और उसी के जैसा लाइन लाने के लिए हम कॉपी पेस्ट का उपयोग करेंगे। कट से क्या होता है और इसकी शॉर्टकट कमांड क्या होती है? कट से आप किसी लाइन या पैराग्राफ को कट कर सकते हैं, मतलब वहाँ से हटाकर दूसरी जगह पर पेस्ट कर सकते हैं। इसकी shortcut command control plus X होती है। क्या आप बता सकते हैं कि फाइंड एंड रिप्लेस से क्या होता है? इसकी शॉर्टकट कमांड क्या होती है? फाइंड से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी वर्ड को ढूंढ सकते हैं और रिप्लेस से आप उस पार्टिकुलर वर्ड को बदल सकते हैं। इसकी shortcut command control plus F होती है। अब आप कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को ओपन करें। राइटर की फाइल को ओपन करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से ओपन करना सीखें। आज आप वीडियो को देखकर एक नए तरीके से फाइल को ओपन करना सीखें। सबसे पहले आप डेस्कटॉप पर ओपन ऑफिस लिखे फाइल अथवा उसके सिंबल को ढूंढना होगा, जैसे कि सामने वीडियो में दिखाया गया है। अब ऐसे ही सिंबल अपने डेस्कटॉप पर ढूंढें और उस पर अपने माउस या टचपैड के द्वारा पॉइंटर को लेकर जाएं और वहां पर लेफ्ट बटन से एक साथ में दो बार क्लिक करें। फिर आपके सामने दिखाए जा रहे वीडियो की तरह एक विंडो आ जाएगी। यहाँ पर ओपन ऑफिस के बहुत से कंपोनेंट्स दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पर आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के लिए उस पर एक बार लेफ्ट बटन से क्लिक करें, जिससे कि आपकी ओपन ऑफिस राइटर की फाइल ओपन हो जाएगी।
आज की कक्षा में आप सब undo, redo, cut, copy, paste और फाइंड एंड रिप्लेस के रिवीजन करेंगे। क्या आप सभी ने राइटर के फाइल को ओपन कर लिया है या नहीं? अगर नहीं तो वीडियो के मदद से ओपन करना सीखें। सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें और फिर एक एक करके बताए जा रहे ऑप्शन का रिवीजन करें। सबसे पहले अंडू का अभ्यास करें। अगर कोई समस्या होती है तो आप सामने दिखाए जा रहे वीडियो को देखकर अंडू करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अंडू का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपने इस पैराग्राफ को टाइप कर लिया, अब आपको अंडू करना है। तो आप मेनू बार के एडिट ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को लेकर आएँ और लेफ्ट बटन को क्लिक करें। उसके बाद अंडू लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें। तो देखिए सबसे लास्ट वाली लाइन आपकी डिलीट हो जाएगी, यानी कि हट जाएगी, जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे। इसके लिए आप shortcut command control plus Z का भी उपयोग कर सकते हैं। आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल बटन को लेफ्ट हैंड के एक फिंगर से दबा के रखना होता है और दूसरे हैंड से जेड के बटन को दबाना होता है, जिससे कि आपकी एक और लाइन डिलीट हो जाएगी। फिर आप दूसरे तरीके से एक बार अंडू करें, जो कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एडिट के ऑप्शन पर लेकर आए और अंडू लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपकी अगली लाइन हट जाएगी। फिर से आप एडिट पे जाएं, लेफ्ट बटन को क्लिक करें अंडू पर लाकर, जिससे कि एक और लाइन हट जाएगी। फिर वैसे ही करें जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अंडू का उपयोग कर सकते हैं। अंडू से आप एक एक लाइन को डिलीट कर सकते हैं। अब आप रीडू का अभ्यास करें। अगर कोई समस्या होती है तो आप सामने दिखाया जा रहा वीडियो को देखकर रीडू करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर अब रीडू करना सीखते हैं। अंडू से जैसे अभी आप सबने अपने पूरे पैराग्राफ डिलीट किया था, रीडू से आप अपने उस लाइन या पैराग्राफ को वापस ला सकते हैं। इसके लिए आप अपने पॉइंटर को मेनू बार के एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएं और लेफ्ट बटन को क्लिक करें और रीडू लिखे हुए ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को ले जाएं और लेफ्ट बटन क्लिक कर दें, जिससे कि आपकी लाइन आ जाएगी। इसके लिए आप शॉर्टकट कमांड का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो कि कंट्रोल प्लस वाई होता है। रीडू आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक मेनू बार के एडिट ऑप्शन से जाकर, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और शॉर्टकट कमांड। शॉर्टकट कमांड उपयोग करने के लिए आप अपने लेफ्ट हैंड के एक फिंगर से कंट्रोल बटन को दबा के रखें और दूसरे हैंड के एक फिंगर से वाई के बटन को दबाएं, जिससे कि रीडू होगा, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप मेनू बार के द्वारा करना चाहते हैं तो आप यहाँ से करें, और अगर आप कमांड के द्वारा करना चाहते हैं तो आप कमांड का उपयोग करके रीडू करें। तो इस तरह से आप रीडू कर सकते हैं। अब आप कट पेस्ट करने का अभ्यास करें। अगर कोई समस्या होती है तो आप सामने दिखाए जा रहे वीडियो को देखें और कट को सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कट पेस्ट कैसे करते हैं। कट करने के लिए आप सभी को अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने का विधि आपको बताया जा चुका है, चाहे शॉर्टकट कमांड से या माउस या टचपैड के द्वारा या शिफ्ट या एरो की के साथ में, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस पैराग्राफ को माउस या टचपैड के द्वारा सेलेक्ट करें। जैसे कि ये नीचे वाला पैराग्राफ है, इसको हमने सेलेक्ट किया, इसे हमें कट करना है। तो हम मेनू बार के एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर जाएंगे और कट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक करेंगे या shortcut command control plus X का उपयोग करेंगे। तो यह सेलेक्ट किया हुआ लाइन या पैराग्राफ आपका कट हो जाएगा, यानी कि यहाँ से हट जाएगा या डिलीट हो जाएगा। अब इसे वापस लाने के लिए आपको पेस्ट का उपयोग करना होगा। पेस्ट के लिए आप फिर से मेनू बार के एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर आएंगे और अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक करेंगे। आप सभी पेस्ट लिखे हुए ऑप्शन को ढूंढेंगे, जैसे कि अभी आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप इसे अपने राइटर के पेज पर कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट करने के लिए आप शॉर्टकट कमांड का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो कि कंट्रोल प्लस वी होता है। आप इसे एक बार कट करके एक से ज़्यादा बार पेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप कट पेस्ट का उपयोग कर सकते हैं। अब आप कॉपी पेस्ट करने का अभ्यास करें। अगर कोई समस्या होती है तो आप सामने दिखाए जा रहे वीडियो को देखकर कॉपी करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कॉपी और पेस्ट कैसे करते हैं। आप अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट करें टचपैड या माउस के द्वारा। उसके बाद जैसे कि आप सभी जानते हैं, कॉपी और पेस्ट दो तरीके से कर सकते हैं, एक शॉर्टकट कमांड और दूसरा मेनू बार के एडिट ऑप्शन के द्वारा।
आप सभी अपने पॉइंटर को एडिट मेनू बार के ऑप्शन पर लेकर आएँ और फिर इस बॉक्स के अंदर कॉपी लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह पैराग्राफ कॉपी हो जाएगा। जब आप कॉपी करेंगे तो आपको कोई इफेक्ट नहीं दिखेगा, पर यह कॉपी होगा सिर्फ। अब आपको अपने कर्सर को वहाँ पे लेके आना है जहाँ पे इस पैराग्राफ को पेस्ट करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पेस्ट करने के लिए भी आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक शॉर्टकट कमांड और दूसरा जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है। एडिट मेनू बार के ऑप्शन पर लेकर आएँ और इस बॉक्स के अंदर पेस्ट लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका सेम पैराग्राफ नीचे के जहाँ पे आपका कर्सर ब्लिंक कर रहा था वहाँ पे आ जाएगा। एक और चाहिए तो आप सिर्फ पेस्ट का कमांड या मेनू बार के ऑप्शन पर जाकर सिर्फ पेस्ट पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक और पैराग्राफ आ जाएगा। आपको जितनी बार चाहिए आप इसे पेस्ट करके ला सकते हैं। तो इस तरह से आप कॉपी पेस्ट का उपयोग करते हैं। फाइंड एंड रिप्लेस का अभ्यास करें। आज यहाँ पर आपको किसी वर्ड को अपने नाम में बदलना है। अगर कोई समस्या होती है तो आप सामने दिखाए जा रहे वीडियो को देखकर फाइंड एंड रिप्लेस को सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फाइंड एंड रिप्लेस कैसे करते हैं। फाइंड एंड रिप्लेस करने के लिए आप शॉर्टकट कमांड या मेनू बार के एडिट ऑप्शन के द्वारा उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने पॉइंटर को एडिट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ और उसके बाद फाइंड एंड रिप्लेस के ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, जैसे कि पहला सर्च फॉर और दूसरा रिप्लेस विथ। सर्च फॉर से आप फाइंड कर सकते हैं और रिप्लेस विथ से आप किसी वर्ड को रिप्लेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप सर्च करेंगे, यानी कि फाइंड करेंगे। जो भी आपको टेक्स्ट फाइंड करना है उसे टाइप कीजिए इस बॉक्स के अंदर और उसके बाद आप फाइंड या फाइंड ऑल के ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। अगर आप फाइंड ऑप्शन का उपयोग करेंगे तो आप अपने डॉक्यूमेंट में एक एक वर्ड को फाइंड करेंगे और फाइंड ऑल का उपयोग करेंगे तो एक ही बार जितने भी आपके डॉक्यूमेंट में वह टेक्स्ट होगा उसे एक बार में ही हाईलाइट कर देगा, जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी टेक्स्ट या वर्ड को फाइंड कर सकते हैं। अब आप ठीक इसी तरीके से भी इसी तरह से आप रिप्लेस भी कर सकते हैं। रिप्लेस करने के लिए भी आप शॉर्टकट कमांड या एडिट ऑप्शन पे जाकर फाइंड एंड रिप्लेस पर क्लिक करके कर सकते हैं। जैसे ही आप शॉर्टकट कमांड या एडिट ऑप्शन पे जाके क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा।
इस बॉक्स के अंदर जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है, सर्च फॉर में आप उस वर्ड को या टेक्स्ट को टाइप करेंगे जिसे आपको हटाकर किसी और वर्ड को रखना है, और रिप्लेस विथ में वह टेक्स्ट टाइप करेंगे जिसे आपको रिप्लेस करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। रिप्लेस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो एक एक करके आपके डॉक्यूमेंट में वर्ड को हटा के रिप्लेस करेगा, और रिप्लेस ऑल पे क्लिक करेंगे तो वह आपके टेक्स्ट को एक साथ में ही पूरे डॉक्यूमेंट में रिप्लेस कर देगा वर्ड को। तो इस तरह से आप फाइंड एंड रिप्लेस का प्रयोग कर सकते हैं। अब देखिए कि जो आपने टेक्स्ट को हटाया था वह टेक्स्ट हट गया और उसके जगह पे कोई और टेक्स्ट जो आपने टाइप किया है वह आ गया। तो इस तरह से आप फाइंड एंड रिप्लेस का उपयोग कर सकते हैं। अब आप अपनी फाइल को क्लोज करें। अगर फाइल को क्लोज करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो को देखें। सभी अपने कर्सर को पेज के दाहिने साइड कोने में क्रॉस के बटन पर लेकर जाएं और वहां अपने माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन को दबा दें। आपकी स्क्रीन पर एक बॉक्स आ जाएगा जिस पर तीन ऑप्शन दिए गए होंगे, सेव, डिस्कार्ड और कैंसिल। क्योंकि हमें इस फाइल को सेव नहीं करना है इसलिए हमें डिस्कार्ड वाले बटन पर क्लिक करें, जिससे फाइल क्लोज हो जाएगी। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। अगर कंप्यूटर को शट डाउन करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब सीखते हैं कि हम कंप्यूटर को शट डाउन कैसे करते हैं। आप सभी अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पर लेकर आएं। इस स्टार्ट बटन पर अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन को एक बार क्लिक करें। जैसे ही आप लेफ्ट बटन को क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको शटडाउन लिखे हुए ऑप्शन को ढूंढना है। इस शटडाउन ऑप्शन पे पॉइंटर रखने के बाद अपने टचपैड या माउस का लेफ्ट बटन क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका कंप्यूटर शटडाउन हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा।
आज की कक्षा में आपने undo, redo, cut, copy, paste और फाइंड एंड रिप्लेस का रिवीजन किया।